नमस्कार, पेश आज का News Point में विज्ञान प्रकाश। बात होगी Congress की, Uttar Pradesh की और Priyanka Gandhi की। अब देखिए, Priyanka Gandhi को लेकर Congress ने बड़े बड़े सियासी पंडित इस बात को मानेंगे कि अपना ट्रंप कार्ड खेल दिया है। लेकिन बड़ा सवाल, मुझे उम्मीद है कि Congress के रणनीतिकार जो मिस्टर किशोर हैं, इन लोगों ने एड्रेस किया होगा, वो ये कि अगर UP में Rahul Gandhi फेल हो चुके हैं, उन्नीस सौ नवासी, 1989 से Congress का कोई लेना देना नहीं है UP की पावर पॉलिटिक्स से। इस बात को 10 बार दोहराने की जरूरत है। Congress की यथास्थिति UP में इतनी खराब है, इतनी ज्यादा खराब है कि Congress का सियासी तौर पर सर उठाने का भी मौका नहीं नजर आता। एक बार Congress का चमत्कारी बदलाव हुआ था सन 2009 के लोकसभा इलेक्शन में, जहां Congress को 21 सीटें मिली, अठारह दशमलव दो पांच फीसदी वोट मिला, 18% वोट से ऊपर वो पार्टी चली गई। और 2012 का असेंबली इलेक्शन आते आते तक Congress 21 लोकसभा सीट से 28 एमएलए सीट पर आ गई। इतनी बुरी तरह से Congress ने अपना ग्राउंड लूज किया और 18 फीसदी वोट वाली पार्टी 7 फीसदी के आसपास वोट पर आ गई। तो Congress की स्थिति बहुत खराब है Uttar Pradesh में। ऐसे में Priyanka Gandhi का कार्ड चलना, जितने भी आप कंस्टिट्यूएंसी वर्कआउट कर लीजिए, जितना भी ब्राह्मण बाहुल्य क्षेत्र वर्कआउट कर लीजिए, जितनी भी कास्ट पॉलिटिक्स वर्कआउट कर लीजिए, अगर Priyanka Gandhi भी Rahul Gandhi की तरह फेल हो गई UP में, तब Congress को सोचना पड़ेगा कि अब कौन सा वो ट्रंप कार्ड और यंत्र चलाएंगे Uttar Pradesh की राजनीति में। फिलहाल Congress Priyanka Gandhi को चेहरा बनाकर वहां चुनाव लड़ना चाह रही है। साथ में 15 साल दिल्ली में मुख्यमंत्री रही Sheila Dikshit होंगी। Sheila Dikshit का क्या क्लेम बन रहा है Uttar Pradesh में, वो भी समझ के बाहर है। Sheila Dikshit को Uttar Pradesh की पॉलिटिक्स किए हुए या देखे हुए जमाना हो गया, दशकों बीत चुके हैं, लेकिन उनके जो मिस्टर किशोर है वो एक नया आइडिया ये लेके आए हैं कि Sheila Dikshit, जिनका Uttar Pradesh से कम से कम 25 साल तो मैं इत्मीनान से कह सकता हूं कोई लेना देना नहीं है, वो Sheila Dikshit जाएंगी in combination with Priyanka Gandhi Congress को बचाने के लिए Uttar Pradesh में।
अमेठी उनके लिए पहले भी फूल बरसाती रही है। अभी तक वो सिर्फ सोनिया और राहुल के चुनाव प्रचार में शामिल होती रही हैं, लेकिन वहां उनकी मौजूदगी का जादुई असर होता है। एक शोक संवेदना के लिए अमेठी पहुंची Priyanka से हमने उनके नए रोल के बारे में पूछा तो उनका जवाब कुछ यूं था।
Priyanka जी कब आ रही हैं?
यहीं तो हूँ, यहीं तो हूँ, यहीं तो हूँ।
Priyanka Gandhi सिर्फ Prashant Kishore की ही पसंद नहीं, UP के आम कांग्रेसी भी उनमें अपना भविष्य तलाश रहे हैं। इलाहाबाद में उनके आने की खबर मिलते ही फौरन आतिशबाजी होने लगी। कुछ कांग्रेसी ऐसी होर्डिंग्स के जरिए Priyanka को सियासत में आने की दावत देते रहे हैं, तो कुछ Sonia Gandhi से मिलके सीधे इसकी हिमायत करते रहे हैं।
मैं उन लाखों लोगों में हूँ जो ये मानते हैं कि Priyanka Gandhi जी में इंदिरा गांधी की छवि दिखाई पड़ती है और अगर वो राजनीति में सक्रिय होंगी, अमेठी रायबरेली में तो अब भी हैं, बाहर सक्रिय होंगी तो निश्चित रूप से सिर्फ Congress जनों में ही उत्साह नहीं होगा, बहुत से ऐसे लोग जिनकी किसी राजनीतिक दल से कोई जुड़ाव नहीं है वो Priyanka जी से जुड़ेंगे।
Prashant Kishore की रणनीति भी Priyanka को लाने की है। UP में सीएम कैंडिडेट से लेके कैंपेन इंचार्ज तक उनके लिए कई रोल चर्चा में रहे। फिलहाल तय हुआ कि वो 120 सीटों पे कैंपेन करेंगी, जिनकी लिस्ट Prashant Kishore ने बनाई है। ये वे सीटें हैं जिन पे Congress अच्छी हालत में थी या जहां ब्राह्मण मुस्लिम वोट निर्णायक हैं। 2012 विधानसभा चुनाव में Congress 29 सीटों पे नंबर 1, 31 सीटों पे नंबर 2, 87 सीटों पे नंबर 3 पे थी। पूर्वी UP की 60 सीटों पे ब्राह्मण वोट अहम है और UP की 62 सीटों पे मुस्लिम वोट निर्णायक है। समझा जाता है कि Priyanka ऐसी ही सीटों पे कैंपेन करेंगी।
वो लोगों से बहुत अच्छे से कनेक्ट करती हैं, जुड़ाव उनका एकदम से बनता है लोगों से और उनका जो पूरा व्यक्तित्व है बहुत ही सरल लगता है और आकर्षक है उनका, उनके बात करने का तरीका, उनके पारिवारिक पृष्ठभूमि। और मैं ये समझती हूँ कि पूरा प्रदेश का Congress जन चाहता है कि वो आए और Priyanka जी के आने से वो माहौल बनेगा।
UP में सहारा ढूंढ रही Congress की तलाश Priyanka Gandhi पे जाके खत्म होती है, जिनकी इस तरह की होर्डिंग्स UP Congress कमेटी के दफ्तर के बाहर नजर आने लगी हैं। एक कहावत है कि डूबते को तिनके का सहारा। राजनीति के जानकार कहते हैं कि UP में Congress को पीके और Priyanka दोनों के सहारों की जरूरत है। लखनऊ में कैमरामैन राजेश गुप्ता और रमेश वर्मा के साथ कमाल खान, NDTV India.
तो बहुत दिलचस्प स्थिति है, जिसे मैंने कहा कि Rahul Gandhi के फेलियर के बाद अगर Priyanka Gandhi भी फेलियर साबित हुई तो Congress के लिए बहुत बड़ा प्रश्न पैदा हो जाएगा। फिलहाल Sheila Dikshit, जिनका 25 साल से ज्यादा समय हो गया UP के पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं, ये कॉम्बिनेशन को अब लड़वाएगी Congress या Congress को ये कॉम्बिनेशन लड़वाएगा? मेरे साथ आलोक मेहता यहाँ पर मौजूद है। दशकों से आलोक मेहता ने Congress की पॉलिटिक्स देखी है। मेरे साथ अमित गोयल साहब मौजूद है, संपादक हैं पायनियर के। इनसे हम जानेंगे कि Sheila Dikshit के लिए क्या स्थिति बनेगी। शरद प्रधान मेरे साथ मौजूद हैं, आप सब जानते हैं शरद जी UP की पॉलिटिक्स को इतने लंबे वक्त से देख रहे हैं। Rita Bahuguna Joshi हमारे साथ मौजूद हैं। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक और मेरे साथ दिनेश शर्मा साहब मौजूद है जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं और भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं लखनऊ से। आलोक मेहता, सबसे पहले आपसे शुरू करूंगा। इंदिरा गांधी की छवि नजर आती है, प्रमोद तिवारी बयान दे रहे थे। पॉइंट ये है कि आप Priyanka Gandhi को लाने की कोशिश तो बहुत बार कर चुके हैं, बहुत लोग डिमांड कर चुके हैं। हकीकत यह है कि वो UP में रायबरेली के बाहर, अमेठी के बाहर कभी आए नहीं। क्या ये सही ट्रंप कार्ड है या वक्त से पहले खेला गया ट्रंप कार्ड है?
देखिए, मुझे लगता है कि 2014 में भी जब वो जी बिल्कुल,
अगर ये ट्रंप कार्ड है वैसे, हाँ, बाहर ये नहीं साबित हो सकता कि सच में सब कुछ सही होगा उनके आने से।
और ट्रंप कार्ड तो ये कहते हैं कि आपकी जीत सुनिश्चित हो, इसलिए विज्ञान जी तो बहुत जल्दी होगा कि वो कितना जिता पाएंगी।
हम्म, हाँ,
लेकिन मैं ये कहूँगा कि निश्चित रूप से 2014 में भी उनको उतना आगे नहीं रखा गया, इसीलिए कि भाई ये जब भी ज़रूरत होगी तो यही एक अंतिम हमारे पास परिवार का कोई है जो बचा सकता है, इसलिए भी पहले से रणनीति थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसलिए मुझे आश्चर्य यही बात है, मैंने वैसे तो कमाल खान तो बहुत सीनियर आदमी है, लेकिन अभी Prashant Kishore को क्रेडिट दी जा रही है। आप और हम भी जानते हैं कि पाँच साल से तो पार्टी में या दस साल से लगभग आठ साल से कि बराबर Priyanka एक्टिव बस माँ मतलब उनको क्रेडिट दे दीजिए कि भाई क्योंकि दो चार सौ करोड़ रुपया नहीं, क्रेडिट के लिए दो चार सौ करोड़ पार्टी के बाद जो बचा खुचा हो वो देने के लिए, इस सलाह के लिए कि Sheila Dikshit ब्राह्मण है, कम से कम आप तो वहीं लखनऊ के हैं, आपसे पूछ लेते, सौ करोड़ नहीं था भला आप मुफ्त में भी सलाह दे देते कि Sheila Dikshit ब्राह्मण है और उनको रखने से ब्राह्मण वोट कुछ समझेगा कि शायद
हाँ, फिलहाल Prashant Kishore साहब इंचार्ज हैं UP चुनाव के, तो वो खुद क्रेडिट ले रहे हैं। Prashant Kishore को इस बात का भी क्रेडिट लेना पड़ेगा। हाँ, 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 ये तो देखिए Prashant Kishore Uttar Pradesh का चुनाव लड़वा रहे हैं, ये Congress जाने, Congress का भाग्य जाने, Congress की राजनीति जाने और कोई मिस्टर किशोर जाने।
ये
मैं तो ये किशोर साहब को जानता नहीं, लेकिन ये बात सच है कि Congress की वो दुर्दशा है, वो दुर्दशा है Uttar Pradesh में कि वो Prashant Kishore की रणनीतियों पर चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये है कांग्रेसियों का हाल Uttar Pradesh में, ये स्थिति है। Sheila Dikshit वाला पॉइंट। अब Sheila Dikshit मतलब वो ब्राह्मणिकल फेस बनाकर वो वाली आप 80 के दशक की पॉलिटिक्स को इस तरह से revive करना चाहते हैं। 25 साल से ज्यादा हो गया है Sheila Dikshit को Uttar Pradesh से कोई भी पॉलिटिकल रिश्ता रखे हुए, मतलब पॉलिटिकल रिश्ता से मेरा मतलब है कि चुनाव में जाना आना, 15 साल वो दिल्ली की चीफ मिनिस्टर रही है दिल्ली की, तो ये कौन सी स्थिति है?
जाना आना होता है। अभी बिल्कुल ये आपने बिल्कुल सही कहा। असल में मैं तो चूंकि कवर करता रहा हूँ Congress वालों से और इनसे भी मिलता रहा हूँ, आप भी मिलते रहे।
जी,
शीला जी को पिछले दो चुनावों में लोकसभा के समय में भी उपयोग नहीं किया गया।
हम्म हम्म
उनके जाने से हो सकता है क्योंकि दस साल पहले उनकी उम्र या मुख्यमंत्री के रूप में उनका जो रुतबा था, असल में मैं उसका कारण आपको एक लाइन में बताऊंगा। उमाशंकर दीक्षित जी के समय में, तब मैं भी रिपोर्टर था और तब देखते थे उमाशंकर दीक्षित क्या ये जैसा हिसाब किताब देखना, कुछ मदद करना बहू के नाते, आज भी उन्होंने ये कहा है कुछ महिला कि मैं बहू हूँ वहाँ के, तो बहू के नाते उन लोगों का लोगों से संपर्क था।
हम्म हम्म हाँ, उन्होंने कहा कि मैं Uttar Pradesh की बहू हूं। ठीक है,
तो ये ठीक है कि अब दीक्षित जी के ज़माने के लोग भी आधे जिंदा हैं, आधे कहाँ चले गए, मतलब मुझे नहीं जानता कि रीता बहुगुणा जी ने भी कभी उनसे संपर्क रहा होगा, बहुगुणा जी का रहा ये तो मैंने देखा हुआ है, लेकिन रीता बहुगुणा जी का भी शीला जी से उस जमाने में तो नहीं रहा।
हम्म, हाँ हाँ हाँ,
तो लेकिन इसलिए कि पार्टी में संजय सिंह को एक्सेप्ट करें कि खत्री को करें कि हमारे जितेंद्र प्रसाद जी के पुत्र जितेंद्र प्रसाद को करें, तो उनमें एक्सेप्टेबिलिटी जो वहाँ जो सो कॉल्ड लीडर्स हैं, इंक्लूडिंग रीता बहुगुणा जी का कितना विरोध था, वैसे यहाँ बैठी हैं, क्षमा करेंगी, लेकिन मुझे मालूम है कि Sonia Gandhi के दरबार में वो जा रही हैं, उनके साथ में दूसरे बैठे, मैं भी वहाँ बैठा हुआ हूँ, तो उनकी ही खिलाफ शिकायत कि इनको कैसे हटाया जाए।
हम्म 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 Rita Bahuguna Joshi को।
तो Congress के इस नतीजे की ये कारण है कि Sheila Dikshit रहें तो बुजुर्ग के नाते उनकी थोड़ी चले, और ये जो नीचे लड़ने वाले लोग हैं गुटबंदी रीता बहुगुणा के खिलाफ।
ठीक है। मैं मैं शरद, मैं पहले पहले आप सभी सीनियर जर्नलिस्ट से बात करूंगा, फिर पॉलिटिशियंस के पास आऊंगा। अमित गोयल, Sheila Dikshit के अपनी एक क्रेडिबिलिटी प्रोफाइल थी दिल्ली पॉलिटिक्स में, दिल्ली की, और ये कोई छोटा मकाम नहीं होता है कि आप तीन बार कोई इलेक्शन जीत कर लाए दिल्ली में, लेकिन UP की पॉलिटिक्स से उनका दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है। क्या ये भयंकर मिसकैलकुलेशन है under the guidance of mister Kishore?
देखिए, Sheila Dikshit बहुत ज़्यादा पॉपुलर चीफ मिनिस्टर दिल्ली की रही हैं और जब 98 में वो मुख्यमंत्री बनी थी तब उनसे दिल्ली का कोई लेना देना नहीं था, लेकिन दिल्ली की पॉलिटिक्स इतनी डिवाइडेड थी और नरसिम्हा राव का पीरियड ख़त्म हुआ था और सेंट्रल सरकारें सारी बदल गई थी और वाजपेयी जी आ गए थे।
हम्म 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 हम्म
दिल्ली की पॉलिटिक्स इतनी डिवाइडेड थी कि एक बाहर से जब आदमी आया था तो उसको वोट पड़ा और एक उसी वक्त नहीं पड़ा और आगे भी दो चुनावों में उनको वोट पड़ा।
हम्म
तो Sheila Dikshit की एक इमेज है और दिल्ली में जो होता है UP वाले बड़े अच्छी तरह से उसको देखते हैं, संभलते हैं और समझते हैं। और Sheila Dikshit
नहीं, लेकिन ये ब्राह्मणिकल फैक्टर की एक्सेप्टेंस, मतलब चलिए मैं एक सेकंड के लिए आपकी थ्योरी को मान भी लूं कि जब वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनी यहाँ मुख्यमंत्री, Congress में बहुत सारे भाग थे, Congress डिवाइडेड हाउस था, दिल्ली से उनका कोई लेना नहीं, लेकिन वहां पर कोई ब्राह्मणिकल फैक्टर नहीं था ना दिल्ली में कि ब्राह्मण है Sheila Dikshit इसलिए उनको दिल्ली में, में मौका मिले या दिल्ली में मुख्यमंत्री बने।
और दिल्ली से उनका कोई लेना देना नहीं। और आठ साल
UP में तो Sheila Dikshit को लाने का मूल कार्ड ही ब्राह्मण का है, ये पॉइंट जो है वो गले से नहीं उतर रही है।
देखिए, ऐसा तो नहीं है कि Congress में ब्राह्मण नेता नहीं है,
ऐसा लगता है कि UP में सब है ही नहीं
हम्म
किसी को भी बना सकते थे।
हम्म प्रमोद तिवारी जैसे नेता है, नहीं बनाया उनको।
Sheila Dikshit की इमेज, Sheila Dikshit की एक इमेज है कि डेवलपमेंट की।
हम्म हम्म
पंद्रह साल आप कुछ भी उनके बारे में कहिए, जो केजरीवाल या लोगों ने स्कैम वैम उठाए हैं, लेकिन फिर भी Sheila Dikshit की एक इमेज डेवलपमेंट के साथ मानी जाती है।
हम्म हम्म हम्म
और UP में आज के दिन चैलेंजेस क्या है?
हम्म हम्म हम्म
लॉ एंड ऑर्डर है और पिछड़ा हुआ स्टेट है। तो लोग Congress को हो सकता है ये लग रहा हो, मेरी बात Prashant Kishore ने
तो आपको लग रहा है, आपको लग रहा है कि बियॉन्ड द ब्राह्मण कार्ड, यानी कि ब्राह्मण के कार्ड के अलावा Sheila Dikshit के लिए कुछ और क्लिक कर सकता है।
उठकर देखा जा सकता है एक अच्छा चेहरा।
लाए तो Prashant Kishore, जैसे उन्होंने कहा ना कि Sheila Dikshit ब्राह्मण है, ये जानने के लिए Prashant Kishore को Congress पार्टी मुझे पता नहीं क्या दे रही है।
नहीं, ब्रा, ब्राह्मण कार्ड जै, जैसे मैंने कहा ब्राह्मण लीडर तो इनको और भी मिल जाते हैं अगर सिर्फ ब्राह्मण ही नाम पेश करना था।
हाँ ठीक है, इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इस पर तुरंत शरद प्रधान को लाएंगे। शरद, आपने आलोक और अमित गोयल दोनों को सुना, दोनों इंटरेस्टिंग पॉइंट है।
हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल सुना।
आ, मेरा पहला पॉइंट यही है कि मतलब ये Sheila Dikshit ब्राह्मण है ये जानने के लिए Prashant Kishore चाहिए, क्या दुर्दशा है पार्टी की Congress की Uttar Pradesh में कि वो Prashant Kishore अब उन लोगों को बता रहे हैं कि आप क्या करिए, या Prashant Kishore बता रहे हैं कि आप Priyanka Gandhi ले आइए और इन इन सीटों पे लाइएगा तो मुसलमान और ब्राह्मणों पर मिलकर कॉम्बिनेशन इफेक्ट डालेगी। ये हालत है Congress की UP में।
नहीं बड़े यहाँ ये ये तो इंटेलेक्चुअल दिवालियापन हो गया है ऐसा लगता है।
जी।
लेकिन जहां तक इनका Sheila Dikshit का सवाल है, अगर ये सिर्फ ब्राह्मण फैक्टर था तो ऐसा ऐसा तो नहीं कि UP में Congress में ब्राह्मण बचे ही नहीं है।
हम्म हम्म
भाई ब्राह्मण लीडर को उन्होंने हटा करके निर्मल खत्री को बनाया।
हम्म
Rita Bahuguna Joshi जी भी ब्राह्मण है और उन्होंने पार्टी को अच्छा खासा एस्टेब्लिश कर लिया था UP में, लेकिन वो पता नहीं फॉर सम रीजन शायद उनकी शक्ल नहीं अच्छी लगी कि <laughs> तो जब उन्होंने एस्टेब्लिश कर लिया तो उनको हटा दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
ये जो कल्चर है Congress में, ये इसी यही ये एक बड़ा मेजर फैक्टर है जो जिसकी वजह से Congress डूबती जा रही है।
हाँ। हम्म हम्म
जब वो जीते 2000, देखिए 2009 वाली जो आपने बात करी, 2009 में जब पार्लियामेंट में जो 21 सीटें मिली, वो एक एंटी मुलायम वोट था, जिस जो मुलायम से मुस्लिम डिसल्यूजन होकर के Congress को वोट डाला था, वो Rahul Gandhi को सारा क्रेडिट मिल गया।
हम्म जी। हम्म
और 2012 में जब स्टेट में हारे तो सारा डिस्क्रेडिट जो है वो Rita Bahuguna Joshi को दे दिया। ये ये इस तरीके से पार्टी चलती है।
हम्म
और अब वो Prashant Kishore बताएंगे कि, तो मुझे नहीं लगता कि ये जब तक ये जब तक कुछ सेन सेंसिबल थिंकिंग नहीं आएगी Congress के हाईएस्ट लेवल पे, ये विम्स पे अगर काम करेंगे तो नहीं चलेगा। ये भी विम्स है कि Sheila Dikshit को ले आओ। अब वो शी अच्छी लेडी है, वो अच्छी चीफ मिनिस्टर रही है, लेकिन UP से जैसा आपने वेरी राइटली कहा कोई ताल्लुक नहीं है।
हम्म
वो एक इलेक्शन कन्नौज से लड़ी थी और उस जमाने में उनकी वो इस वजह से लाई गई थी क्योंकि उमाशंकर दीक्षित की डॉटर इन लॉ थी। मैरिज से पहले she was not a Brahmin, वो खत्री थी, कप, कपूर फैमिली से थी, तो उनको उस टाइम ये फैक्टर नहीं लिया गया था।
हम्म हम्म हम्म
और उसके बाद आज जो है उनको प्रोजेक्ट करा जाए और इस एज में किया जाए जब बात हो रही है यंग लीडर्स की, और वो डेवलपमेंट की अगर बात आएगी तो, तो फिर अखिलेश यादव से बेटर कोई नहीं कर पाएगा।
ये अच्छा पॉइंट है, ये अच्छा पॉइंट है शरद। रीटा, रीटा जी, ब्रेक में जाने से पहले ये Congress आपके साथ इतना अन्याय क्यों कर रही है?
अखिलेश यादव ने डेवलपमेंट में बहुत काम किया है।
ये ब्राह्मणत्व जो है वो Congress को आपके अंदर क्यों नहीं दिखाई पड़ता? आप तो इतने सालों से वहां जमीन पर, रेलवे की पटरियों पर Congress की लड़ाई लड़ रही है, पिटी हुई Congress जो 89 से पावर प्ले में नहीं नजर आती, आपके अंदर का ब्राह्मण उनको नजर ही नहीं आता है। Prashant Kishore को, Prashant Kishore को ब्राह्मण नजर आता है Sheila Dikshit के अंदर का। रीटा जी।
देखिए, जब मुझे अध्यक्ष बनाया गया था तो इसलिए नहीं कि मैं ब्राह्मण हूँ, इसलिए कि उन्हें लगा था कि मैं एक महिला हूँ और मुझे एक्सपीरियंस है, मेरा बैकग्राउंड है पिताजी का, सेक्युलर फोर्सेस साथ आएंगी, इसलिए मुझे बनाया गया।
हाँ। जी। हम्म हम्म
और मैंने खुद इस्तीफा दिया, मुझे हटाया नहीं गया था, मैंने पांच साल पूरे किए थे, मैंने इस्तीफा दिया।
हम्म
पर आज ये जो चर्चा हो रही है, ये विशुद्ध चर्चा जो है स्पेक्युलेटिव है।
जी। हम्म
ये ये इस बात पर है आएंगे कि नहीं आएंगी, कौन आएगा, कौन मुख्यमंत्री का चेहरा होगा, आप रिज्यूम कर रहे हैं। अभी हमारे हाईकमान ने कोई फैसला नहीं लिया। हम Priyanka जी को सारे Congress जन चाहते हैं कि वो सक्रिय हों, उनका निज अधिकार है, उनकी प्राइवेसी है।
हम्म।
उन्होंने आज तक अपने आप को अमेठी और रायबरेली तक सीमित रखा। अब यदि वो निकलना चाहेंगी तो सिर्फ Congress जन नहीं, पूरा Uttar Pradesh उनका स्वागत करेगा। क्यों? क्योंकि उनकी प्रतिभा को लोग जानते हैं और उनसे स्नेह रखते हैं, उस परिवार से स्नेह रखते हैं, उनका त्याग का इतिहास है।
Priyanka Gandhi की प्रतिभा को लोग कैसे जानते हैं?
और आज चर्चा, आज
Priyanka Gandhi का अभी तक पॉलिटिक्स में क्या इन्वॉल्वमेंट है? अपने परिवार की कंस्टिट्यूएंसी की देखरेख के अलावा उनकी प्रतिभा कौन सी है जो हम लोग जानते हैं?
मैं बता रही हूँ आपको, नहीं मैं
जरा आप बताइए। Congress वाले जानते होंगे, Congress वालों में एक बहुत बड़ी प्रतिभा और होती है, वो लोग मेहता आपको बता देंगे, बड़ी मशहूर है Congress की परंपरा में एक प्रतिभा, तो वो जानते हैं।
मैं बता रही हूँ, मैं ब, मैं बता
आप लोग ऐसे कहते हैं उनकी प्रतिभा को जानते हैं, अरे क्या भाई उन्होंने एमपी रही है, मिनिस्टर रही है, किसी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रही है, कौन सी प्रतिभा हम जानते हैं Priyanka Gandhi की, जरा बताइए आप।
मैं आपसे कह रही हूँ, उनका कनेक्ट, उनका जनता से कनेक्ट, सुनिए, महिलाओं से, युवाओं से, वृद्धों से, गरीबों से, उनका जो कनेक्ट करने का तरीका है उसको तो आप स्वीकार करें।
जी। हाँ।
इतना डिबेट आप क्यों कर रहे हैं?
हम्म।
अगर Priyanka जी में कोई आपको खूबी नजर नहीं आती या हमारे विपक्षी डरते नहीं हैं, तो फिर उनकी चर्चा क्यों कर रहे हैं आप?
नहीं नहीं, हम इस बात पर नहीं डिबेट कर रहे हैं, हम Priyanka Gandhi के आने के साथ साथ इस बात पे इससे बड़ा डिबेट कर रहे हैं, Congress का खोखलापन।
अभी तो उनके आने की कोई चर्चा है नहीं।
Congress जो है वो आज तक नेता नहीं ढूंढ पाई Uttar Pradesh में।
अच्छा, आज आज माननीय मुख आज मन
Congress का खोखलापन वापस वो एक गांधी फैमिली के मेंबर पर डिपेंड कर रही है और Sheila Dikshit को लाने का प्रोग्राम बना रही है ब्राह्मण फेस के हिसाब से।
आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री जी ने आज अपना एक्सपेंशन किया कैबिनेट का, और उसमें किसको लिया UP से?
जी। हाँ।
जातीय समीकरण के लिए कहीं से कुर्मी पकड़ रहे हैं, कहीं से ब्राह्मण पकड़ रहे हैं, ऐसे लोग जिनको कोई अनुभव नहीं है, ना प्रशासन का ना शासन का, जो पहली बार चुनाव जीते हैं।
जी।
आप उसकी चर्चा क्यों नहीं कर रहे हैं कि किस तरह से समीकरण, चुनावी समीकरण में आपको देखना चाहिए कि जो पार्टी इस समय सत्ता में बैठी है वो वो अपने को कहाँ ले जा रही है।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, हम उसकी चर्चा करेंगे। नहीं नहीं नहीं, ये हम उसकी चर्चा करेंगे मैडम। ये देखिए कोई दिक्कत नहीं है। ये आप, ये अब नया पैंतरा सारे पॉलिटिशियंस ने टीवी पर आकर सीख लिया है कि आप सवाल करिए Congress का, जो वो जवाब डाइवर्ट कर देंगे बीजेपी की तरफ।
तो Priyanka जी तो एक लोकप्रिय चेहरा है, लोकप्रिय चेहरा है।
तो इस पर मेरा हमेशा उत्तर यही होता है, आपको स्पष्ट कर दूं कि Congress के हिस्से के सवाल Congress से पूछे जाएंगे, बीजेपी के हिस्से के सवाल बीजेपी से पूछे जाएंगे। तो आप अपने उत्तर को बीजेपी की तरफ डाइवर्ट ना करें, बीजेपी अपने जवाब को Congress की तरफ
मुझे मुझे अभिज्ञान इसमें एक चीज,
अच्छा ठीक है, तो मैंने तो जवाब दिया आपको।
डाइवर्ट नहीं करे। वक्त हमारे लिए एक बार शरद जी, मैं आऊंगा, मैं आऊंगा एक छोटे से ब्रेक के बाद।
मैं इसमें कुछ कहना चाहता हूं भैया।
और यहाँ पर अमित गोयल, आलोक मेहता, दिनेश शर्मा जी के पास हम बिल्कुल नहीं जा पाए हैं, भारतीय जनता पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट हैं दिनेश जी के पास हम आएंगे। बात कर रहे हैं Uttar Pradesh की सियासत की, Priyanka Gandhi कैंपेनर और नया चेहरा Sheila Dikshit, ये कॉम्बिनेशन Prashant Kishore की मार्गदर्शिता में Congress ट्राई करेगी Uttar Pradesh के 2017 के चुनाव के लिए। कहीं मत जाइएगा, मैं वापस आ रहा हूं एक छोटे ब्रेक के बाद।
तो हमारे साथ दिनेश शर्मा भारतीय जनता पार्टी के मौजूद, सारी बात Congress को लेकर हो रही थी। क्या बीजेपी को दिनेश जी लगता है अपनी कोई भी रणनीति अगर है आपकी, उसमें परिवर्तन करने की जरूरत होगी, क्योंकि Priyanka Gandhi और Sheila Dikshit अब आ सकते हैं Uttar Pradesh की सियासी मैदान में?
देखिए, Congress क्या करती है ये उसका अपना अधिकार है, उसमें मेरा कोई टिप्पणी नहीं है।
जी। हम्म
लेकिन एक विडंबना Uttar Pradesh की है कि कभी पिता पुत्र आ जाते हैं किसी दल से, कभी माता और बेटा आ जाते हैं।
हम्म हम्म
अब कोई सुनने में आता है कि कोई बहू है और कोई Uttar Pradesh की पुत्री है इसलिए आ जाएंगी।
हम्म
ये बहू और बेटी चुनाव में आ जाएंगे या पिता पुत्र आ जाएंगे या माता और बेटे आ जाएंगे। ये एक Uttar Pradesh की राजनीति में बहुत बड़ा वैक्यूम है कि दलों के और कार्यकर्ता क्या करेंगे।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी के पास में ये स्वाभिमान के साथ कहने का अवसर है कि हमारे वहां कार्यकर्ता आता है और कार्यकर्ताओं में से ही पूरा संगठन का निर्माण होता है।
हम्म हम्म
कौन कहां आएगा ये हम पहले से कार्यकर्ताओं की योग्यता के आधार पर तय करते हैं। अभी Uttar Pradesh में बीजेपी के लोग जो लिए गए उनकी चर्चा चल रही थी।
हाँ, नेता आपको भी नहीं मिल रहा है, बीजेपी के पास भी चेहरा नहीं Uttar Pradesh में। तो जब चेहरे की बैटल हो रही है, क्योंकि पर्सनालिटी ओरिएंटेड, एक मिनट सर, पिछले पंद्रह साल की राजनीति UP में बहुत पर्सनालिटी, शख्सियत के इर्द गिर्द रही है, तो चेहरा ऐसा नहीं कि भारतीय जनता पार्टी के पास है।
आप चिंता नहीं कि बीजेपी पे एक नेता नहीं है, बीजेपी में बीजेपी में नेता बीजेपी में नेता नहीं, बीजेपी में नेता नहीं कार्यकर्ता काम करता है।
आप भी टटोल रहे हैं कि कौन चेहरा बने, आप भी नहीं तय कर पाए आज तक।
और जो कार्यकर्ता होता है, जो कार्यकर्ता विज्ञान जी,
नहीं, मोदी जी को UP का बनाना पड़ा था सर, 2014 में ही मोदी जी को लाना
हाँ, लेकिन
विज्ञान
पड़ा था, तो
2014 लोकसभा के
जी, जो कार्यकर्ता
ये भूल रहे हैं
इलेक्शन था आलोक जी, वो बहुत बड़ा फर्क
होता है बीजेपी
उसके जीतने के लिए,
था, बीजेपी ने कमाल किया तो
का, वही वही नेता बन
वो जीतने के
2014 में,
जाता है।
लिए।
लेकिन वो लोकसभा का इलेक्शन था। हाँ दिनेश जी।
और आप ये इससे निश्चिंत रहिए, देखिए इससे निश्चिंत रहिए कि Uttar Pradesh में जो लोकसभा में अभी हमारे 43 प्रतिशत से ऊपर मत आए हैं।
हम्म हम्म
अब दो साल की हमारी सरकार का जो अभी एक तरीके से बीच की मॉनिटरिंग हुआ है, जो पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी ने जो आसाम में अपने बल पर सरकार बनाई और मत प्रतिशत और राज्यों में बढ़ा हमारा।
हम्म हम्म
Uttar Pradesh की स्थिति यह है कि अभी मुझे तो इस बात का डर है कि लोग कहेंगे कि बेटी भी आई बहू भी आई, Congress आरोप लगा सकती है, इसलिए मैं आज से भयभीत हूं कि कहेंगे बीजेपी वालों ने नारा लगाया था कि Congress मुक्त भारत, अगर बेटी के आने के बाद भी Congress मुक्त हो गया।
हम्म हम्म
आदरणीय Priyanka जी अच्छी लीडर हैं, उनका मैं सम्मान करता हूं। अब Sheila Dikshit जी भी एक परिपक्व नेता हैं, उनका भी मैं सम्मान करता हूं।
हम्म
लेकिन Congress का जिस प्रकार से पलायन हो चुका है Uttar Pradesh से, वो राष्ट्रीय दल के बजाय वो क्षेत्रीय दल के रूप में अब जाने लगी, कुछ राज्यों तक सिमट कर रह गई।
ठीक है।
तैतालीस प्रतिशत भाग पर भारतीय जनता पार्टी का शासन है राज्यों में, सात प्रतिशत तक राज्यों में केवल सिमट कर Congress रह गई है।
हम्म हम्म
तो क्षेत्रीय दल के आधार पर वही कोई बहुत चमत्कार हो जाएगा Uttar Pradesh में।
ये सब वक्त वक्त की बात होती है। दिनेश जी आपको टोक रहा हूं, आप पढ़ लीजिएगा, एक मेरा लेख मैंने लिखा है Congress के बारे में।
मैं मैं नहीं नहीं वक्त वक्त की बात है।
मैंने भारतीय जनता पार्टी के भी वो दिन देखे जहां भारतीय जनता पार्टी सिमट गई थी।
नहीं नहीं, लेख आपने लिखा उसको मैंने पढ़ा है।
तो राजनीति में ये बता देना कि फलाने का मुक्त भारत आप कर देंगे या वो कर देंगे, ये अलग बातें हैं।
दो सदस्य आए थे हमारे, दो सदस्य आए थे और आधा नहीं नहीं मैं कर दूंगा ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि कल अगर हो जाता है तो Congress की चिंता होगी।
कल को कोई नहीं, कल बीजेपी सिमटी होगी तो कोई कहेगा बीजेपी मुक्त भारत बनाते हैं, तो ये राजनीतिक बातें हैं। शरद प्रधान, पॉइंट मेरा ये है, एक मिनट एक मिनट, हाँ।
नहीं, राजनीति में अपने कामों से, अपने क्रियाकर्मों से आदमी आता है और जाता है।
तो ठीक है, Congress, देखिए मैं खुद अपने मुंह से कह रहा हूं कि Congress की Uttar Pradesh में दुर्दशा हो चुकी है। हिंदी आप अच्छे से जानते हैं दिनेश जी, दुर्दशा से ज्यादा और क्या कोई शब्द इस्तेमाल करेगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इंडियन पॉलिटिक्स में आप अपनी मर्जी से पॉलिटिकल आउटफिट्स को राइट ऑफ कर दीजिए, वरना आप लोग कितने साल रिटर्न ऑफ रहे हैं नेशनल और UP पॉलिटिक्स में, वो आपको पता होना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं किसी की आलोचना नहीं करता हूं, ये, ये वक्त है और वक्त के आधार पर नेता आते हैं।
शरद प्रधान,
शायद आप, आप
दो सीटें हैं
पॉइंट फिर,
मेरे मंतव्य को ठीक से नहीं समझ रहे
राष्ट्र।
हाँ शरद जी आप कुछ कहना चाह रहे थे, वक्त कम है प्लीज।
हैं। अभिज्ञान जी,
हाँ
हाँ नहीं नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये जो शीला जी और Priyanka के कॉम्बिनेशन की बात चल रही है, इसके पीछे मुझे लगता है कि एक स्ट्रैटेजी है
मैं, मैं जो कहना चाह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मेरी सहानुभूति है।
हम्म।
कि शीला जब अगर, क्योंकि Priyanka को ये एक वाटर्स टेस्ट करने के लिए ला रहे हैं, तो अगर Priyanka का कार्ड वर्क नहीं किया तो इल्जाम लगाने के लिए तो कोई चाहिए, तो वो शॉक एब्जॉर्बर का काम करेंगी Sheila Dikshit जी, सारा इल्जाम उन पर डाल दिया जाएगा।
बूढ़े कंधे हैं।